हेलो वाई मैं हूरन पवार क्या साइल टोज इंडिया में तो ट्रिम्स में यह एक टेक लाइन और ग्यूटी लाइन आप देख चुके आज हम इस वीडियो में टेक लाइन देखने वाले हैं जो की टेक्नोलोजी वाले फीचर से भरपूर होने वाले वह गाड़ी यह एक्ट चीजों में टीटी लाइन से कोई फरक नहीं है अब किवल एक चीज मिलेगा यहां पर आपको जो है फ्रेंट कैमरा नहीं मिल रहा है लेकिन यह एक यह ने बड़ीया काम करें जो फ्रेंट पार्किंग सेंसर वह दियू तो बहुत बड़ीया काम आते हैं अगर आप पार्क की लुक को बहुत मस्कुलर टाइब बनाता है तो अगर हम अलोई वील्स की बात करें तो जीटी लाइन से आपको डिफ्रेंट मिलते हैं कि आर साथ की बात करें तो 215 साइट आर सतरह ऐसे कुछ दिखते हैं इसका अलोई वील कि आकी इसमें बीच में ब्रेंड निगा जात से वहीं आपको हाइट बीट टेल लेम्स मिल जाते हैं रियर के लिए जो कि 3D एफेक्ट के साथ जलते हुए बहुत मस्क्त लगते हैं कि रूफ रेल वगरा इस गाड़ी में आपको देखने को मिल जाती है बूट साइज की बात करें तो 433 लीटर का बूट स्पेस है आठ प्रीमियम बोस के स्पीकर्स मिलते हैं जो कि बहुत बड़े सांड प्रोडूस करते हैं यह इसका हो गया स्पेर वील और जैक भी आपक कि यहां का लोग मिल जाता है और रिवर्स कैमरा भी आपको किया ने दिया है टॉप मोडल में टेक लाइन के और साइड में आपको क्रोम के हैंडल मिल जाते हैं अंदर बैठे हैं अगर हम तो यहां पे आप देख रहे हो बीज प्लस ब्लेक कलर का ड्वल टॉन इंटीर है यहां पे आपको रियर डॉर संशेट करेटें मिल जाते हैं दोनों प्रिली सीट्स के लिए वह अगर आप को यहां टॉट को यहां पार आपको यहां पे आपको तीन नए रियर डी तो गाड में बहुत कमफर्टेवली कहें वी लोंग ड्राय पे मिल जाते हैं उसी की तरफ आपको स्मार्ट यह रज्याते हैं एस इवेंट से नीचे हैं उसी के नीचे आपको डियर उस भी चार्जर मिल जाता है ऐसा कुछ दिखता है इसका पीछे से इंटीरियर इस गाड़े में आपको Ambient Mode Lighting मिल जाती है और LED Sound Mode Lights जो जब आप गाड़ी चलाओगे सब्सक्राइब के साथ जो बाउंस करती है और बहुत बड़ी हाई एक फील देते हैं जब आप गाड़ी रात के टाइम चलाओगे वहीं लेक्ट्रिक संड्रूप भी मिल जाती है आपको इस गाड़ी में जो आप इस तरीके से बंद्य खोल सकते हो इस बटन से और इस गाड़ी में आपको सारी गिलास यूवी कट मिलेंगे यानि दूप कम से कम आपकी गाड़ी में एंटर कर पाएंगी चारों विंडोज और जो फ्रेंट की विंडिशिल्ड है वो भी आपको जो है यूवी कट सोलर ग्लासेज मिल जाते हैं वहीं अगर हम आगी की त आराम से रख सकते लों ड्राइब पर जो आपको कमफटेबल फील होगा ये गलब बोक्स मिल जाता है इसके उपर यह आपको लेदर की फिनिश दीगे जो इंटीर क्वालिटी को फोड़ा बढ़ाती है 10.24 इंचिस की यहां पर आपको स्क्रीन मिलती है जिसमें आता यूव आ जो करेंच करके जो है क्या कि ओफेशल है वहीं अगर हम इसके नीचा चलें तौफिवें चलें ठाप और फार्किंग करो जाता है जैसा आप ओ लूंडा जाता है जहां से आप फेन की स्पीड को कम जादा कर सकते हो यह मोड़ चेंज कर सकता हो पहरों प्यावाद जिए का चीए यह रियर और फ्रेंट डिफ हो गर के बटन हो गए यहां से आप टैम प्रेजर सेट कर सकते हो 16 तक लोट पहुंचता है उसी के साथ आपको नीचे बा अगली दोनों ड्राइवर के लिए और पैसेंजर के लिए जहां से आप हवा भी अपनी आडियस कर सकते हैं तो कितनी चीए और इसमें 360 डिगरी वाला व्यू नहीं आता वाई 360 कैमरा इसमें नहीं है वो आपको केवल जीटी लाइन में मिलेगा तो अगर आप रिवर्स गे में जाना पड़ेगा जो स्पोर्ट मोडल है उनका यहां मिल जाता है इतना स्पेस है इसमें और इसमें आपको हैड़ अप डिस्प्ले भी देखने को नहीं मिलती है जहां पे आपको जो एमाइडी की प्रोजेक्शन है कि गाड़ी स्पीड पर कितनी चल रही है और जिस र आप स्टेरिंग मांटेट कंट्रोल मिल जाते हैं अपने म्यूजी स्टम के लिए जहां से आवाज कम ज्यादा कर सकते हैं और उठाने का काटने का वह इस कमांड भी आप देखे कुछ भी काम करा सकते हैं वह इस कमांड फीचर इसमें एवलेबल है और यहां पर अगर मैं माइडी की बात करें यहां पर आपको दिखाएगा कि कौन साथ गेट खुला हुआ है जैसे बोनेट खुल रहा है तो वहां पर रेड रेट साइन आ रहा है यहां इस बटन से आप चेंज कर सकते हैं सेटेंग्स रेंज बता रहा है अभी फ्यूल एकनोमी 3.0 की हैं पर कंप प्रेशर जब बताए जब गाड़ी चलाओगे तो यह कुछ फीचर्स आपको मिल जाते हैं माइडी में क्या सेल्टो सी टेक लाइन में वहीं आपको एंटीग लेयर इंसाइड रेयर्वी मिल जाता है यूग कंट्रॉल बटन के साथ जो आप अपने फॉन वगरा सी यूग पर इंजन की बात करें तो आपको टैक लाइन में देखने को मिलते हैं पैट्रोल डीजल तो सबसे पहले जो आप देख रहे हो यह डीजल वाला है वन पंट फालुए तो इसकी बात करें तो डिस्प्लेस्मेंट इसकी 1430 में 1493 सीसी का यह इंजन है पावर जनरेट करता है और ऑटोमेटिक ट्रास्मिशन में भी आपको डीजल गाड़ी मिल जाए वहीं पैट्रोल के अगर बात कर लेते हैं 1.5 लीटर तो 1497 सीसी का इंजन है उसमें पावर जनरेट करता है 115 PS की 6300 RPM पे 6-speed intelligent variable auto transmission और 6-speed manual transmission के साथ पैट्रोल में आपको गाड़ी मिल जाते हैं अगर अगर हम पैट्रोल वाले की बात करते हैं तो 16.8 का आपको ओटोमेटिक में मिल जाता है पैट्रोल में तो भाई वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद वीडियो पसंदा लाइक कर देना और उनको आप सब्सक्राइब कर सकते हो थैंक्यू सो मच